पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि ईस्वी 1513 में उज़्बेकों द्वारा बाबर को एक बार फिर samarkand से बाहर कर दिए जाने के कारण बाबर ट्रांसऑक्सियाना को छोड़कर kabul आ गया। तीसरी बार samarkand हाथ से निकल जाने के बाद बाबर ने मध्य एशिया पर राज करने का लालच छोड़ दिया तथा दिख काट की बुढ़िया की सलाह के अनुसार भारत जाकर भाग्य आजमाने का निर्णय लिया। ईस्वी 1519 में बाबर ने बिजौर के लिए अभियान किया। बाबर की पुत्री गुलबदन बेगम ने लिखा है कि बिजौर में हिंदुओं की बस्ती थी। गुलबदन बेगम के अनुसार बाबर ने दो ढाई घड़ी में बिजौर को जीत लिया, जबकि बाबर ने स्वयं लिखा है कि बिजौर को जीतने में कई दिन लगे। बाबर ने बिजौर के दुर्ग में रह रहे समस्त मनुष्यों को मरवा दिया। बाबर ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि बिजौर के दुर्ग में मैंने अपने लोगों को बसा दिया। बिजौर के हत्याकांड से बाबर को कोई विशेष धन या सामग्री प्राप्त नहीं हुई। इससे बाबर को बड़ी निराशा हुई और वह भेरा के लिए रवाना हो गया। 16 फरवरी 1519 को बाबर ने पहली बार सिंध नदी पार की। 18 फरवरी 1519 को बाबर तथा उसकी सेना ने कचाकोट नामक नदी पार की तथा वहां रहने वाले गुजरों को मार डाला। 19 फरवरी को बाबर की सेना ने सुहान नदी पार की। इसके बाद बाबर ने झेलम नदी के किनारे स्थित खुशआब, चीनाब तथा चीनीऊत नामक क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। उस काल में ये क्षेत्र पंजाब के अंतर्गत थे, जिस पर कुछ काल के लिए तैमूर लंग का शासन रहा था। इसलिए बाबर ने अपने सिपाहियों को आदेश दिया कि इस क्षेत्र में किसी की भेड़, सूत का एक टुकड़ा या किसी भी प्रकार का सामान न छीना जाए। भेरा भारत के सीमांत पर झेलम नदी के किनारे स्थित था। जब बाबर की सेना ने भेरा को घेर लिया तो भेरा के मुस्लिम शासक ने बाबर को चांदी के चार लाख सिक्के देकर बाबर की अधीनता स्वीकार कर ली, जिन्हें शाहरुखी कहा जाता था। वस्तुतः शाहरुख नामक बादशाह के शासनकाल में चलाए जाने के कारण इन्हें शाहरुखी कहा जाता था। बाबर ने भेरा में न तो लूटपाट मचाई और न किसी को मारा।
यहाँ से बाबर ने अपना एक दूत लाहौर तथा दिल्ली भिजवाया। इस दूत को दो पत्र दिए गए। पहला पत्र पंजाब के गवर्नर दौलत खां के नाम था और दूसरा पत्र दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी के नाम था। इन पत्रों में कहा गया था कि पंजाब के वे समस्त क्षेत्र जो मेरे मरहूम दादा के दादा तैमूर लंग ने अपने अधीन किए थे, वापस मुझे लौटा दिए जाएं। इस दूत ने लाहौर पहुंचकर पंजाब के गवर्नर दौलत खां से भेंट करने का प्रयास किया, किंतु दौलत खां ने न तो स्वयं दूत से भेंट की और न उसे दिल्ली जाने दिया। बाबर ने लिखा है कि अवश्य ही भारत वाले कम अक्ल के रहे होंगे जो उन्होंने मेरे दूत के साथ ऐसा व्यवहार किया। जब बाबर का दूत अपेक्षित अवधि में लौटकर नहीं आया तो बाबर ने झेलम नदी के निकटवर्ती क्षेत्रों में अपने गवर्नर नियुक्त कर दिए तथा स्वयं kabul लौट गया। बाबर का दूत भी कुछ महीने तक लाहौर में प्रतीक्षा करने के बाद kabul लौट आया। एक दिन बाबर की भेंट उस्ताद अली नामक एक तुर्क से हुई। उस्ताद अली कमाल का आदमी था, उसे बंदूक बनाने की कला आती थी और वह कुछ अन्य तरह का विस्फोटक जखीरा भी बनाना जानता था। बाबर ने उस्ताद अली की बड़ी आवभगत की और उसकी सहायता से अपने लिए नए तरह का असला तैयार करवाया। कुछ ही समय बाद बाबर के पास एक और चमत्कारी आदमी आया। उसका नाम मुस्तफ़ा था। मुस्तफ़ा को बारूद के गोले चलाने वाली तोप बनाना और उसे सफलतापूर्वक चलाना आता था। बाबर ने इन दोनों आदमियों की सहायता से अपने लिए एक शक्तिशाली तोपखाने का निर्माण करवाया। गोला, बारूद, बंदूक और तोपखाने की शक्ति हाथ में आ जाने के बाद बाबर ने अपनी योजना पर तेजी से काम करना प्रारंभ किया। नवंबर 1526 में बाबर ने एक बार फिर भारत की ओर रुख किया। इस बार बाबर ने दिल्ली तक जाने का निश्चय किया। भारत पर किए गए पिछले चार आक्रमणों में बाबर समझ चुका था कि उसे कैसी तैयारी करनी चाहिए। बाबर ने अपने आदमियों को पूरे अफगानिस्तान में फैला दिया, जिन्होंने घूम घूम कर प्रचार किया कि बाबर फिर से सुन्नी हो गया है और हिंदुस्तान की बेशुमार दौलत लूटने के लिए हिंदुस्तान जा रहा है। हिंदुस्तान से मिलने वाला सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात और खूबसूरत औरतें बाबर के सिपाहियों में बांटी जाएंगी।
सैकड़ों साल से बाबर के तुर्क एवं मंगोल पूर्वज अफगानी बर्बर लड़ाकों की सेना लेकर हिंदुस्तान पर हमला बोलते आए थे। जब उनके सैनिक भारत से लौटते तो उनकी जेबें बेशुमार दौलत से भरी रहती। सोने चांदी की अशर्फियां, हीरे जवाहरात और कीमती आभूषण उन्हें लूट में मिलते थे। प्रत्येक सैनिक के पास दस बीस से लेकर सौ दो सौ तक की संख्या में गुलाम होते थे, जो बहुत ऊंचे दामों में मध्य एशिया के बाजारों में बिका करते थे। हिंदुस्तान से लूटी गई औरतें उनके हरम में शामिल रहती थीं। भारत में युद्ध अभियान करके लौटे हुए सैनिकों का सब ओर से बहुत आदर होता था, क्योंकि वे सैनिक अनेक काफिरों को मारकर अपने लिए जन्नत में जगह सुरक्षित कर चुके होते थे और उनके घरों में सुंदर भारतीय दासियां काम करती थीं। चंगेज खां और तैमूर लंग के समय के किस्से अब भी मध्य एशियाई देशों में बहुत चाव से कहे और सुने जाते थे। जब उन लोगों ने सुना कि बाबर फिर से सुन्नी हो गया है और बहुत बड़ी सेना लेकर हिंदुस्तान पर हमला करने जा रहा है, तो मध्य एशिया और अफगानिस्तान के बेकार नौजवानों ने बाबर की सेना में भर्ती होने का निर्णय लिया। बेशुमार दौलत और खूबसूरत दासियों के लालच में हजारों नौजवान अपने घर बार छोड़कर kabul के लिए रवाना हो गए। जिन युवकों को उनके स्वजनों ने अनुमति नहीं दी, वे भी रातों के अंधेरों में अपने घरों से भाग लिए। ये नौजवान पहाड़ों में डफलियां और चंग बजाते, नाचते गाते और जश्न मनाते हुए kabul की ओर चल पड़े। इन नौजवानों ने बचपन से ही भारत की अमीरी के किस्से सुने थे, अपने पुरखों की वीरताओं के किस्से सुने थे। सुल्तान महमूद गजनवी, सुल्तान मोहम्मद गौरी और तैमूर लंग के किस्से सुने थे। बहुत से नौजवानों के पुरखे इन महान विजेताओं की सेनाओं में सैनिक हुआ करते थे। उनके द्वारा भारत से सोने चांदी के बर्तन, सिक्के और कीमती पत्थर लूट कर लाए गए थे। वे बर्तन, सिक्के और कीमती पत्थर आज भी खानदानी गौरव के रूप में कई पुश्तों से उनके घरों में सजे हुए थे। महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी और तैमूर लंग का इतिहास परी कथाओं की तरह अफगानिस्तान से लेकर संपूर्ण मध्य एशिया में व्याप्त था।
जब कराकोइलू कबीले के नौजवान बैरम बेग ने सुना कि बाबर हिंदुस्तान की बेशुमार दौलत लूटने के लिए हिंदुस्तान जा रहा है, तब उसने भी बाबर के साथ भारत जाने का निश्चय किया। अगली कड़ी में देखिए, डफलियां और चंग बजाते हुए भारत के लिए चल पड़े अफगान लुटेरे। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।